बुक्स को इस्पेशल सेल्व में रखा जाता है किसी बुक होल्डर में रखा जाता है और हाइलाइट तजीके से रखा जाता है यहीं चीज हमें समझाना चाहता हूं सर्च इंजन सर्च इंजन होता है जैसे आप पहले यह ऐसा हो कि उस कॉंटेंट में जो लिखी वी बात है वो बातें यहां अपनी website को Google के top 10 ranking में लाना अपनी website को एक ऐसी यह पिर ने गयेक उपक्त के तरह है। ह्लोव फ्रेंड्स वेल्कम गई थिस विडियो सिरीज इस वीडियो नंबर फॉर विए इसफ़ते का शॉथा वीडियो थस्टे का दिन मेंस वे बात कर रहा हूं कल हम रिलीज करें के 25 वीडियो I am really really excited about this 25th video लेकिन उस excitement को हम कल और अच्छे से enjoy करेंगे आज बात करते हैं आज की topic के बारे में आज फिर से मैं कुछ और tips कुछ और नई बाते on page SEO के बारे में बताने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा topic है user experience user experience so friends आपको जब अपनी website को अच्छा on page SEO देना है अच्छी ranking लानी है आगे future में अपनी website की एक value बनानी है एक reputation बनानी है website की तो आपके लिए बहुत important है कि आप समझें कि आपका user कैसा experience कर रहा है आपकी website को use करते वक्त तो user experience related कुछ tips मैं आपको दूँगा ऐसा नहीं है कि यही बस tips है इसके अलावा बहुत कुछ है इस video series में आगे आने वाले videos में बहुत सारी बाते on page SEO, off page SEO, link building, SMO, काफी चीज़े हम बाते करने वाले हैं इस video series में लेकिन फिलाल अभी के लिए कुछ important tips आज के इस video में तो सबसे पहला important point है हमारी website के लिए उसके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ आपका user आपकी website को दो particular mode में देखता है एक आपके पास desktop user हो सकते हैं दूसरा mobile user अगर fact की बात करें तो इंडिया में पास साल पहले तक desktop user बहुत जादा थे लेकिन आज की date में ये percentage mobile users की तरफ बढ़ता जा रहा है normally जब हम website बनाते हैं तो हम website को desktop पे design कर रहे होते हैं और उसके mobile view के aspect को overlook कर देते हैं समझ नहीं पाते कि ये website mobile पर जब दिखाई देगी तो क्या-क्या factors जो important थे highlighted one थे desktop में वो mobile view में खतम हो गए guys mobile users के बढ़ते हुई numbers की वज़े से Google ने भी recently एक update निकाला है जिसकी वज़े से आपकी website अगर mobile friendly नहीं है तो आपकी site की ranking कभी भी अच्छी नहीं जा पाएगी so अपनी site को mobile friendly बनाईए first point second point धियान रखिए कि जो चीज़े यहाँ पर importantly design की गई थी वो mobile view में किस तरह दिखाई दे रही है अपने कोई भी important keywords है content है उसको main body text में रखिए ना कि sidebar में because sidebar का जो look है वो mobile पर different तरीके से आपकी user के पास पहुचता है ठीक है धियान रखिए कि mobile view कैसा है आपकी website का next important point have fast load times आपकी website अगर load होने में जादा time लगाती है आपकी website को open होने में बहुत time लगता है पुरी तरह से page आने में बहुत जादा time लगता है तो यह आपकी website के लिए गलत है loading times do also affect search engine ranking and SEO as well lower the loading time the worst will be traffic जितना जादे मतलब आपका loading time लगता है वो आपके traffic पर असर करता है और आपको यह reduce करना चाहिए कैसे करते हैं उसके लिए कुछ tools भी होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा कुछ precautions होती हैं वो मैं आगे आपको बताऊंगा क्या क्या धियान रखना चाहिए आपको अपनी website के load time को कम करने के लिए next point ensure your navigation is easy to use आपकी website पर उपर की तरफ एक menu होगा आप अपने menu को ध्यान से design कीजिए content के बीच में link लगाई है one page to two page जाने के लिए जिसे मैंने internal linking बताया था sidebar को use कीजिए वहाँ पर pages के link लगाई है ताकि आपका जो visitor है वो आपकी website को सारे तरीके से navigate कर सके हर page पर जा सके अगर उसके पास time है अगर वो चाहता है अगर आपका content इतना ज्यादा engaging है तो इस बात का धियान रखिए कुछ यही points थे जिन points के बारे मैं आज के वीडियो में बात करना चाहता था बाकी बाते करेंगे next वीडियो में और कुछ सीखेंगे SEO के बारे में